काफ़ी बच्चे बोलते हैं सर बुक ना ले ले, टेन ईयर से कर ले, सिर्फ आप जो पढ़ा रहे हो क्या वो इनफ रहेगा? तो मैं यही कहना चाहूँगा भाई मैं पढ़ा रहा हूँ इनफ नहीं है, मैं सिर्फ आपको उतना ही पढ़ाता हूँ। आप देखो जो आप किताब में याद करते हो, एक बार पढ़ते हो, पूरा पढ़ते हो खुद, अब जब उसको लिखने बैठोगे तो उसमें से आपको सिर्फ तीस परसेंट याद रहता है, बाकी सत्तर परसेंट क्या होता है भूल जाते हो। आप ट्वेल्थ को भी याद करो, आपको अकाउंट्स ऐसा नहीं कि जीरो कर दिया, आपको फिर भी बीस से तीस परसेंट याद होगा हिस्सा, सौ तो नहीं है। आप किसी भी चीज़ को पढ़ते हो ना तो बीस से तीस परसेंट रिटेन कर पाते हैं, सत्तर भूल जाते हैं। तो जब मैं पढ़ा रहा हूँ मैं भी हंड्रेड परसेंट पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आप इसमें से सीखोगे कितना, सिर्फ तीस परसेंट ही एफर्ट, बाकी सत्तर परसेंट लर्निंग आपकी होगी, आप कितनी प्रैक्टिस करते हो। मैं हर बार यही बोलता हूँ बच्चों के, भाई मेहनत आपकी लगने वाली है। मैंने तो सवाल किया, सवाल उठा के करा दिया, कॉन्सेप्ट आपने बोर्ड पे देखा, हाँ सर समझ में आ गया। तीन दिन क्या एक हफ्ते छोड़ दो, आप भूल जाओगे क्या था। और मैं गारंटी से बोलता हूँ जब हमारे ये चैप्टर आगे बढ़ते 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 जाएंगे ना तो ये चैप्टर बच्चों भूलते जाएंगे, क्योंकि इसी के जैसे सात से आठ चैप्टर हैं, इसी के जैसे सेम। आपका कौन कौन सा है मैंने गिनवा भी दिया था, शेयर कैपिटल है, बाय बैक है, बोनस है, राइट इशू है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर है, इशू ऑफ डिबेंचर है, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर है। तो सात चैप्टर तो फिंगर पे है कि इसी से रिलेटेड ही है सारा, तो वो भूल जाते हैं। तो इसलिए प्रैक्टिस एकदम परफेक्ट रखना, नोट्स बनाना आपने अच्छे से। गीता लिमिटेड ने कहा कि हमने साठ हजार शेयर दस रुपए का एक है, पेबल एज अंडर तीन एप्लीकेशन। अब यहां देखो मजे की बात क्या दे दिया इसने, date three on allotment March दो, फर्स्ट कॉल पेबल जून दो, फाइनल कॉल पेबल नवंबर। अब यहां पे क्या पूछ लेगा ये, एप्लीकेशन रिसीव हमने किया इतना, हमने इशू कितने किए थे ये, तो ओवर सब्सक्राइब का केस हो गया। आगे कहता है कि भैया जिसने अप्लाई किए पाँच बीस उसको तो मैंने पूरे दे दिए, जिसने तीन साठ मांगे उसको कितने दिए, सिर्फ अस्सी। आपको याद होगा मैंने एक कॉन्सेप्ट करवाया था एडवांस वाले में, जब डिफरेंस हमारा ज़्यादा हो जाता है तो पैसा कहाँ तक चले जाता है हमारा, अलॉटमेंट को भी क्रॉस कर देता है। इसके बाद जिसने मांगे एक बीस उसको नील, इसका मतलब है सर उसको हमने दिए ही नहीं, उसको रिजेक्ट कर दिया, उसके पैसे क्या कर दिए हमने, वापस कर दिए। कहता है excess money receive on application utilise to do allotment and subsequent, इसका मतलब अलॉटमेंट पे भी यूटिलाइज करिए और उसके बाद भी करिए। तो क्वेश्चन खुद ही कह रहा है आपको कि अलॉटमेंट के आगे भी जाएगा। कहता है calls authorise by the article associate journal entry transaction assume all sums were receive ignore interest. Specially कह रहा है इंटरेस्ट को क्या करके चले, इग्नोर, जब होगा तो हम देखेंगे। तो अब मजे की बात और आसानी बात मैं ये बताऊं ना, इस क्वेश्चन में फेलियर नहीं है, किसी को फेल नहीं किया। तो सर इशू कितने हैं सर इसमें, सर इशू है हमारे नहीं छह लाख था, छह लाख, और एप्लीकेशन रिसीव कितने थे, दस लाख। और शेयर कितने का था? दस का। कैसे कैसे बोला गया?
एप्लीकेशन है तीन का
एप्लीकेशन तीन तीन,
अलॉटमेंट है तीन का फर्स्ट कॉल है दो का और फाइनल दो का।
ये ऐसे बनाया है। और मजे की बात आप ध्यान दीजिए कि इसके अंदर ना डेट दे रखा है। अगर इंटरेस्ट पूछता ये तब तो डेट का काम था, सवाल ने इंटरेस्ट पूछा नहीं तो डेट का कोई रोल नहीं रहने वाला। आपको डेट के अकॉर्डिंग सिर्फ डालना चाहते हो तो डेट डाल दीजिए, नहीं डालेंगे तो कोई ऐसी बड़ी आफत भी नहीं आएगी। अब यहाँ पे पहली एंट्री, पहली एंट्री क्या करेंगे हम? बैंक है ना, टू शेयर एप्लीकेशन कितने करेंगे? एप्लीकेशन रिसीव दस लाख इंटू में तीन, तीस लाख, ठीक है। इसके बाद share application to equity share capital कितने होंगे? तीस लाख।
और भी होगा ना
और भी होगा, हाँ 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 हाँ। शेयर एप्लीकेशन तीस lakh to equity share capital कितने होंगे आपका? छः लाख तीन, अठारह लाख टू बैंक जिनके पैसे वापसी करने एक लाख बीस हज़ार इंटू तीन, तीन लाख साठ हज़ार। और टू, टू में क्या आएगा सर? टू में आएगा आपका, टू में आपका एडवांस। अब एडवांस की एक बार कैलकुलेशन कर लेते हैं सर। इस कैटेगरी का तो एडवांस है ना बस ज़्यादा, तो तीन साठ आपने मांगे तो तीन साठ के हिसाब से तीन कट गए आपके, तो कितने हो गए? दस लाख अस्सी हज़ार आपके माइनस हो गए सर कितने आपको मिले? सिर्फ अस्सी, अस्सी इंटू में कितने? तीन, यानी दो चालीस, तब भी आपके एडवांस बनते हैं पता है कितने? आठ लाख चालीस हज़ार। अब अगर मैं आपसे अलॉटमेंट मांगूँगा तो कितने मांगूँगा? ज़्यादा से ज़्यादा इंटू में तीन मांग लूँगा, फिर दो चालीस फिर मांग लूँगा, तो देखा जाए अब भी एडवांस कितना बच गया आपका? छः लाख। और अब भी मांग लूँ मैं तो कितने मांगूँगा सर? अस्सी हज़ार इंटू में दो मांग लूँगा, यानी सर एक लाख साठ हज़ार। तो अभी भी देखा जाए तो आपका बच रहा है कितने? चार लाख चालीस हज़ार। अब फाइनल कॉल भी अगर मैं आपसे मांग लूँ अस्सी हज़ार इंटू में दो तो कितने मांग लूँगा? एक लाख साठ हज़ार। अभी भी आपका बच रहा है कितना? दो लाख अस्सी हज़ार, दो लाख अस्सी बच रहा है।
है ना? दो अस्सी। अब अब ये पैसा कहाँ रखेंगे? उसका तो रख ही नहीं सकते ना। तो सर ये जो बैंक का अमाउंट है ना, ये नहीं आएगा। अब बैंक का अमाउंट हमें बदलना पड़ेगा, यानी बैंक के अंदर जो अमाउंट आएगा ना, आप ध्यान दीजिएगा, बैंक में हमारा जो पहले था तीन साठ तो रहेगा ही रहेगा, और प्लस दो अस्सी ये भी हो जाएगा। तो जो बच्चे देख रहे होंगे बुक में ना, तो उसकी कैलकुलेशन शायद समझ में ना आए, तो वो ऐसे हुआ है, इसलिए मैं बता देता हूँ। तो कितने हो गए? तीन दो पाँच आठ छः चौदह, तो छः लाख चालीस हजार। अब देखो अलॉटमेंट का एडवांस सर, अलॉटमेंट का एडवांस, तो ये है allotment two forty. Calls in advance इकट्ठा ही कर देते हैं, कॉल्स इन एडवांस तो दो है, एक ये और एक ये, तीन बीस। टोटल करिए, आ रहा है या फिर नहीं आ रहा, मैच करिए, तीस लाख होना चाहिए। लिख तो दिया।
उसमें
हाँ तो यूटिलाइज, उसके बाद सब्सिक्वेंट भी बोला, आगे भी करना है। जी जिसका जो डाउट है ना कि सर ये वाला पॉइंट नहीं आया, ये वाला पॉइंट नहीं आया, बताते जाइए, मैं उसको एक्सप्लेन करता जाऊंगा। नहीं पॉइंट बताते जाइए, एक बार दोबारा देख लें। चलिए एक बार इसको मिटा के फिर से कर लेते हैं, ठीक है, एक बार मिटा के फिर से कर लेते हैं, फिर से करते हैं एक बार। देखिए सवाल में कहता है इशूड छह लाख, एप्लीकेशन रिसीव और दस रुपए का शेयर, दस रुपए का शेयर। अब दस रुपए के शेयर में क्या है हमारा, तीन रुपए, दो रुपए, सॉरी तीन रुपए, दो रुपए और दो रुपए। अब पहले बैंक में हम पैसा ले लेते हैं, Bank account debit to share application. Sir bank में डेबिट होगा दस लाख से इंटू में तीन, दैट इज तीस लाख। अब एक एक स्टेप पे ना आपसे पूछता रहूँगा, आप बताते जाइएगा। इसमें किसी को डाउट है तो बताइए, इसमें किसी को डाउट है तो बताएँ, इसमें किसी को डाउट फर्स्ट एंट्री में हमें एक्सेस मनी का यूटिलाइजेशन क्या है हमारे इशू का? पहले पहली पहली एक एक एंट्री करते जाते हैं। नो, सभी बच्चों ने बोल दिया नो। अब अगली एंट्री एडजस्टमेंट की करते हैं। क्या करेंगे हम? शेयर एप्लीकेशन पूरे तीस lakh to equity share capital. Equity share capital कैसे आएगा? छह लाख इंटू में तीन, दैट इज एटीन लाख। अब टू बैंक, सर बैंक में जिसके रिफंड किए हैं उसके बैंक, तो आप देखिए रिफंड इसके किए हैं एक लाख बीस हजार वालों को दिए हैं नील, तो इसके रिफंड किए, तो ये आना चाहिए एक बीस गुना में तीन, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, पहले वाला कैटेगरी तो बड़ा सिंपल सा है, दूसरा कैटेगरी देखोगे ना तो आपने ढेर सारा शेयर मांगा है लेकिन आपको मिला बड़े थोड़े से हैं, है ना। इसका मतलब आप पैसे घर से बहुत लेके आए। मान लेते हैं कि आप, मैंने क्या बोला, एक एक रुपए का शेयर है, एक एक रुपए का शेयर है आपका, आपको कितने शेयर चाहिए? आप मुझे पंद्रह रुपए दे देते हो, तो कायदे से देखा जाए तो आपको मुझे कितने शेयर देना चाहिए? पंद्रह। और फेस वैल्यू मेरा दस रुपए है, यानी पहले मैंने आपसे कितने मांगे? एक रुपए, बाकी के नौ मांगूँगा, लेकिन आपने पंद्रह के हिसाब से पैसे दिए तो मेरे पास कितने आ गए? पंद्रह। मैंने आपको शेयर एक ही शेयर अलॉट किया, तो अगर देखा जाए तो मैं आपके एक शेयर अलॉट करता हूं तो पूरे पैसे अगर रख भी लूँ तो दस से ज़्यादा तो रख ही नहीं सकता ना, क्योंकि आपका फेस वैल्यू कितना है? दस रुपये ही है। तो जो पाँच रुपये एक्स्ट्रा बन रहे हैं उसको तो मुझे वापस ही करना पड़ेगा। वही बात यहाँ पे आ गया। इसकी बेसिक सी कैलकुलेशन क्या है, मैंने टोटल पैसा जो इस कैटेगरी वाले ने, इस कैटेगरी को ध्यान से दीजिएगा बस, मैं सॉरी इस कैटेगरी को देख रहा हूं मैं, इस कैटेगरी को टोटल पैसा इस कैटेगरी को देख रहा हूं मैं, सिर्फ इस कैटेगरी का हिसाब लगा रहा हूं मैं। यानी सर इसने टोटल पैसा, टोटल अमाउंट जो दिया होगा ना इस कैटेगरी वाले ने, बोला होगा भैया मैं तो मांग रहा हूं तीन साठ, इंटू में तीन के हिसाब से दिया होगा, इसको गुना करेंगे तो दस लाख अस्सी हजार रुपए आए होंगे। मैंने बोला भैया तुम्हें ना एप्लीकेशन के पैसे मैं काट लेता हूं, एप्लीकेशन पे एडजस्ट हो जाएगा।
तो एप्लीकेशन पे एडजस्ट कितना कर पाऊँगा, क्योंकि मैंने इसको अलॉट ही अस्सी किए हैं, अस्सी इंटू में तीन, दो चालीस। फिर इसके अगर मैं एडवांस की बात करूँ कि कितने एडवांस बच जाते हैं, एडवांस की बात करूँ तो कितने बच जाते हैं, दस अस्सी और दो चालीस, माइनस करोगे तो क्या आएगा, आठ लाख चालीस हजार। अब इस क्वेश्चन में बोला कि जब किसी का एडवांस आएगा तो उसको अलॉटमेंट तक एडजस्ट करते जाना है, तो मैं माइनस करूँगा भैया, अब चलो इससे अलॉटमेंट भी अगर मैं मांग लूँ, अगर मैं इससे अलॉटमेंट को माँगता हूँ तो इसके पास तो है अस्सी ही, अस्सी गुना में तीन ही मांग सकता हूँ मैं तो, दैट इज मैं कितने मांग सकता हूँ, दो लाख, तब भी इसके एडवांस बच गए सर, कितने बच गए, छह लाख। पहले इस बात को समझिए, यहाँ तक समझ में आ रहा है, कितने बच गए, छह लाख। अब मैंने कहा भाई चलो ये भी एडवांस मान लिया। क्वेश्चन अगर कहता है कि इसके एडवांस तक पैसे रखने उसके बाद वापसी करने, तो मैं ये छह लाख उठा के बैंक से वापस कर देता। सवाल ने कहा excess money receive application was to be utilise toward allotment and subsequent. Subsequent का मतलब होता है अलॉटमेंट के बाद भी यूटिलाइज करना है। तो अलॉटमेंट के बाद अगर मैं यूटिलाइज करने की बात करूँ तो इसमें से पहले हम माइनस करेंगे। सर क्या माइनस करेंगे अलॉटमेंट के बाद, फर्स्ट कॉल। तो अगर मैं इससे शेयर फर्स्ट कॉल के भी पैसे रख लूँ, फर्स्ट कॉल के भी पैसे मांगू तो कितने मांगूँगा सर, अस्सी हज़ार। अस्सी हज़ार गुना में फर्स्ट कॉल देखिए कितने का, दो का है, तो मैं इससे मांगूँगा एक लाख साठ हज़ार मात्र। अगर मैं फर्स्ट कॉल के भी पैसे काट लूँ फिर भी बच जाते हैं, कितने बच गए सर, चार लाख चालीस हज़ार। चलो मैंने बोला चलो मैं तुम्हारे फाइनल भी मांग लूँ अगर मैं, तो फाइनल भी कितने बनेंगे आपके, अस्सी हज़ार इंटू में टू, यानी फिर से एक लाख साठ हज़ार। अभी भी इसके पैसे बच जाते हैं, कितने, दो लाख अस्सी हज़ार, पक्का यही आ रहा है ना, दो लाख अस्सी हज़ार। तो सर अब मैं क्या मांगू, इससे मांगने के लायक तो बचा ही ना कुछ ना, तो अब मुझे क्या करना चाहिए, इसके पैसे वापसी कर देने चाहिए। तो मुझे वापसी करने की बात करते हैं तो एक तो ये वाला पैसा वापस करना पड़ेगा, प्लस जो एडवांस आया वो वापस करना पड़ेगा। एडवांस कितना रहता है इसका, दो लाख अस्सी हजार। दैट इज अगर मैं वापस करने की बात करूँ तो दो बारह तीन छत्तीस यानी तीन साठ और दो अस्सी कितने बन जाते हैं, छह लाख चालीस हजार। पहले इसमें बताइए डाउट, फिर मैं आगे स्टेप पे जाने वाला हूं। यहां तक बताइए सर। प्रो रेट पेपर में आता है प्रो राटा, अरे अभी पहले इस सवाल को देखिए, यहाँ तक डाउट है, पहले मैं इससे तो निपटूं। आपके ये सवाल जो है मैं इसलिए दोबारा मिटा के कर रहा हूँ, नहीं तो मैं तो आगे बढ़ जाता।
नो डाउट, क्लियर हो गया, क्लियर है। चलिए अब आ जाते हैं आगे। मैंने क्या करा, तोड़ तोड़ के एंट्री करता हूं मैं। मैंने कहा सर एडवांस होंगे आपके, एडवांस होंगे ऑन अलॉटमेंट। तो अलॉटमेंट के नाम का एडवांस क्या है सर, ये वाला है, दो चालीस लिख देंगे। Sir to first call advance, मैं अलग अलग ही लिख देता हूं। First call although calls in advance लिख सकते हैं, कितने होंगे, और फिर सेकंड कॉल एडवांस या फाइनल कॉल एडवांस एक लाख साठ हजार। अब आपको टोटल करना है, क्या ये तीस लाख तीस लाख मैच हो रहा है? अगर मैच हो रहा है तो हम सही कर रहे हैं कैलकुलेशन, नहीं तो कहीं ना कहीं मिस्टेक है। अब क्लियर है सभी को? बस इस क्वेश्चन में यही था जो जान था। इसके आगे तो क्या अलॉटमेंट का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा, फिर फर्स्ट कॉल का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा, फिर फाइनल कॉल का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा। किताब में जो दे रखा है ना वहां पे बच्चों को ज्यादातर ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता था, छह चालीस कैसे आ गया। सभी बच्चों का जवाब है सर क्लियर क्लियर क्लियर, ठीक है। अब फर्स्ट कॉल भी कर दें, हालांकि अब तो आगे कर ही पाओगे, अलॉटमेंट कर दें तो sir share allotment to equity share capital, sir share allotment to equity share capital कितने आएंगे? अगर देखा जाए तो आएगा यहां पे छह लाख इंटू में तीन यानी अठारह लाख। अब बैंक में जो पैसा आएगा अठारह लाख मिलने चाहिए, लेकिन एडवांस वाले नहीं मिलेंगे। एडवांस कितने, टू फोर्टी है ना, फेलियर नहीं है कोई, फेलियर यहां पे होता तो मजेदार क्वेश्चन हो जाता। तो दो सोलह यानी पंद्रह लाख साठ हजार। इसको कुछ बच्चे बोलते हैं सर नेट कर दो, मेरे पास जगह नहीं है, तो अब देखो मैं नेट कर रहा हूं, मैं नेट कर रहा हूं, क्या कर दूंगा मैं, शेयर अलॉटमेंट पंद्रह साठ। ऐसे भी किया जा सकता है, जरूरी नहीं है कि कॉल्स इन एरियर आपने दिखाना ही दिखाना मैंडेटरी है, ठीक है। फर्स्ट कॉल की एंट्री ऊपर करते हैं, क्या होगा, share first call to equity share capital, फिर से कितने होंगे, छह लाख इंटू में दो, तो मैं सीधा लिख दूं बारह लाख। अगर मैं बैंक में पेमेंट की बात करूं तो बारह लाख माइनस बारह लाख माइनस, किससे करें सर माइनस? सर बारह लाख को हम माइनस कर देंगे सिर्फ एक साठ। अब देखो ये मजा आएगा आपको करने में, समझने में, क्योंकि मैंने यही एंट्री क्या करा, अलग करा। कुछ बच्चे कहते हैं सर एक ही बार लिख दो ना कॉल्स इन एडवांस सारा, तो फिर आपको यहाँ पे क्या करना पड़ता है, कैलकुलेशन। बात वही है, चाहे ऐसे करो चाहे ऐसे करो, ठीक है ना। तो बारह में से बचेगा तो कितने बचेंगे, दस चालीस। इसको भी मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ जगह ना होने की वजह से। शेयर फर्स्ट कॉल दस चालीस, फाइनल कॉल की तो आप खुद ही कर लोगे, सेम ही एंट्री होना है, बस वहाँ क्या लगना है, शेयर फाइनल कॉल। सभी को समझ में आ गया, क्लियर?